नमस्ते, आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel Hindi Wale Madsab पर एक बार पुनः हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। बच्चों, आज हम कक्षा बारह के विषय हिंदी साहित्य के पाठ्य पुस्तक अंतरा के अंतिम गद्य पाठ कुटज, जिसके लेखक हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं, उनके साहित्यिक परिचय पर बात करेंगे। इस पाठ के प्रश्नोत्तर अगले वीडियो में आपको मिलेंगे। यदि आप चैनल पर नए पधारे हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। पहला प्रश्न लिखा है, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का साहित्यिक परिचय लिखिए। तो साहित्यिक परिचय लिखने का जो मापदंड है वो क्या होना चाहिए? देखिए, साहित्यिक परिचय में यदि ये तीन चीजें आप नहीं भी लिखें तो भी चल सकता है, बस उनके साहित्य के विषय में, उसकी भाषा शैली के विषय में ये चीजें हमें लिखनी होती है। तो सबसे पहले जन्म, यदि आप जन्म और जन्म स्थान का नाम लिख देते हैं तो परीक्षक के दिलो दिमाग पर आपके प्रति एक अच्छी छवि निर्मित होती है। सबसे पहले जन्म इनका वर्ष 1907 ईस्वी में और जन्म स्थान है आरत दुबे का छपरा, ये गांव का नाम है, जिला बलिया और राज्य की बात करेंगे तो उत्तर प्रदेश, उस समय संयुक्त प्रांत था। देहांत आपका उन्नीस सौ उनासी ईस्वी में होता है। अब देखते हैं कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की शिक्षा संस्कृत महाविद्यालय काशी एवं काशी हिंदू विश्वविद्यालय में हुई। आप शांति निकेतन के हिंदी भवन के निदेशक रहे। काशी हिंदू विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग के अध्यक्ष, नागरी प्रचारिणी सभा के अध्यक्ष, प्रथम राजभाषा आयोग के सदस्य राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत थे। पंजाब विश्वविद्यालय चंडीगढ़ के हिंदी विभागाध्यक्ष और भारत सरकार की विभिन्न हिंदी विषयक अनेक योजनाओं से भी आप जुड़े रहे। आचार्य द्विवेदी का अध्ययन क्षेत्र अत्यंत ही व्यापक व विस्तृत था। आपका अध्ययन क्षेत्र क्या था? बहुत विस्तृत था, वाइड था, मतलब बहुत सारी चीजों के विषय में इन्होंने पढ़ा था। देखिएगा क्या क्या पढ़ा था। आपको संस्कृत, बांग्ला, प्राकृत, अपभ्रंश इत्यादि भाषाओं का ज्ञान था। भारतीय इतिहास, कौन कौन से विषय थे वो, है ना, अध्ययन के क्षेत्र, भारतीय इतिहास, दर्शन, संस्कृति एवं धर्म संबंधी मामलों पर आपका नियंत्रण या अधिकार द्रष्टव्य था, मतलब आपकी अच्छी पकड़ थी। भाषा की बात करते हैं तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के साहित्य की भाषा विषय अनुकूल, मतलब विषय के अनुकूल, प्रवाहपूर्ण एवं तत्सम शब्दों से युक्त है। जब आप उनकी बाणभट्ट की आत्मकथा पढ़ेंगे तो इतने जटिल शब्द हैं कि डिक्शनरी साथ में रखनी पड़ती है शब्दकोश। आवश्यकता अनुसार तद्भव, अंग्रेजी, उर्दू व जन सामान्य की भाषा में प्रचलित शब्दों का प्रयोग भी कर लिया करते थे। मुहावरों एवं व्यंग्य से आपका साहित्य शहर से बन गया। मतलब मुहावरों का प्रयोग करने से क्या हुआ और व्यंग्य का प्रयोग करने से क्या हुआ, उनका साहित्य है वो पठनीय हो गया है और सहरस हो गया है।
शैली कि आचार्य द्विवेदी ने अपने साहित्य में वर्णनात्मक, विचारात्मक, विवरणात्मक, समीक्षात्मक एवं आत्मनिष्ठ शैलियों का प्रयोग किया है। ये जो आत्मनिष्ठ शैली है, ये इनके द्वारा जो ललित निबंध लिखे गए थे, जो ललित निबंध लिखे गए हैं, उनमें प्रयुक्त की गई है। रचना संसार देखते हैं कि इन्होंने क्या क्या लिखा। निबंध संग्रह लिखे, अशोक के फूल, विचार और वितर्क, कल्पलता, कुटज व आलोक पर्व। उपन्यास लिखे आपने, बाणभट्ट की आत्मकथा, पुनर्नवा, चारुचंद्र लेख। एक और था जिसका नाम था एनामदास का पोथा, एनामदास का पोथा, ये एक और थी और इनका उपन्यास ही था। आलोचना एवं इतिहास, तो कबीर आलोचना एवं इतिहास में क्या क्या लिखा? कबीर, सूर साहित्य, हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का आदिकाल, नाथ सिद्धों की बाणियां इत्यादि। पुरस्कार एवं सम्मान इनको क्या क्या प्राप्त हुए? तो आलोक पर्व नामक रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार की प्राप्ति हुई या इनको मिला, तथा भारत सरकार के द्वारा पद्म भूषण नागरिक सम्मान भी इनको दिया गया था। तो आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, और अगले वीडियो में आपके समक्ष लेकर आएंगे कुटज पाठ के प्रश्नोत्तर। आप इतनी देर तक सब्सक्राइब कर लीजिए, कोई क्वेरी हो तो इस नंबर पर संपर्क भी कर सकते हैं। चलिए इजाज़त देवें, नमस्ते, धन्यवाद।